हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं सब्सक्राइब करें तुम्हारी पाटी इतनी जबरदस्ती सबने मिलकर खूब एंजॉय किया और इससे आगे मैं अपने आलसी पती को खीच कर ले आऊंगी तुम्हारी पाटी में अच्छा, लगते हैं मेरी फोन के बैट्री डाउन हो रही है, अच्छा, सुनन दिम्पी, एक… इस फोन के बैट्री बेट्री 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 खितम हो बेए सुषील यह आवास केसी आई? यह आवास के बाटा है सुषील, सुषील, सुषील! क्या है, शोबा? कुन है यह लड़की? पुरे, यहाँ, आया केस्वे! लड़की? देखो! शोबा, मुझे नहीं पता यह लड़की कौन है? मुझे नहीं पता? तो किसे पता है? गर में कौन था? मैं या आप? शोबा, मुझे तुम्हारे कसम, मुझे बिल्कुल नहीं पता यह लड़की कौन है और कहां से आई है? जूट बोल रहे हैं, आप. प्लीज, ट्रस्टे में, मुझे नहीं पता, शोबा? इसके सीरसे तो खोन भेरा है, इसके पास तो टॉर्ज में है, सुषील, यह लड़की जरूर हो सकती है, हमें जल्से जल्द पॉलिस को इंफर्म करना चाहिए, मेरा फोण भी रेड़ है. टून रड़ी, मैं अपना फोण लेकर आता हूँ. कही इस लड़की के हौर तो साथी नहीं है? कही घर में तो चूपए नहीं है? क्या मुसीलत है? कि अरे? कहां गहीं के लड़की? नहीं है वो यहां! नहीं है मतलब? और कहां जा सकती है? यही पर तो होगी ठीक से देख रहा? अरे नहीं है वो यहां पर! तुम तो पिसी काम के रही हो, मैं तो अभी यहां पर बेटी थी? और अरे इसके चीर पर चोट लगी है और कहां जा सकती है वो? अरे बाबा नहीं है वो यहां पर! तुमने ठीक से देखा नहीं होगा, पहले चा कर देखो! अरे मैंने ठीक से देखा, आप लीचे गुज के से खूँ क्या? यहां? यहां हुआ? अरे कोई धारदार चीज बहुत जोर से सरपे लगी धारदार चीज? अहां, ऐसे लगता कोई मैटल का नुकीला टुकडा लगावनीचे नुकीली चीज तो गी है, पर वो लड़की गई कहा? तुम्हें लड़की की पड़ी है? अरे, यह देखो मुझे क्या हुआ? खुद, पर ऐसे कैसे हो सकता है? यह देखो नुकीली चीज, यह देखो. अरे यह तुम्हारा इंटीग टेबल गड़बड़ है, तुम्हारे दो लाक मिट्टी में गए, उस डीलर ने तुम्हें देवकूफ मनाया? सुशिर साफ, चीजे परत में आती है आपको. अरे, यह 200 साल पुरानी राजा महराजाओं के जमाने की टेबल है. टेबल के अंदर हो सकता है कोई अनमोल और बेश किम्टी चीज छुपी हो. मानलो, हम इसको कटवा भी दें. और इसमें से निकले भी कुछ ना. वह बात हो जाए, खोदा पहाड निकली चुईया और दो लाग तुमारे गये पानी. इसके कोई जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि मेरे पास एक आइडिया है. बाइसाब, मुझे समझ में नहीं आ रहे हैं. एक मिलटिके काम में आप इतनी देर क्यों लगा रहे हैं? बाइसाब, यह एक्सरे मशीन इंसानों के लिए बनी है. किसी फरनीचर को स्कैन करने के लिए नहीं? यह क्या है? कुलहाडी? लकडी में कुलहाडी? भाइसाब, यह सिर्फ लकडी नहीं है. यह लकडी का टुकड़ा उस टेबल से लिया हुआ है, जो हमने पुरे दो लाख रुपे देकर खरी रहा था. लेकिन शोबा उससे क्या फरक पड़ता है? कुलहाडी तो कुलहाडी है ना? सुशिल, यह कोई मामूली कुलहाडी नहीं है. 200 साल पुराने टेबल से निकली हुई है. इसका मतलब यह कुलहाडी भी उतनी ही पुरानी है, करोड़ों में कीमत होगी इसकी. इसका मतलब 2 लाक में करोड़ों का समान? अरे भाईया भाईया जड़ा ध्यान से भाई साब घबराईये नहीं कुछ नहीं होगा वो क्या है न भाई साब इसके अंदर जो चीज है वो 200 साल पुरानी बड़ी किम्ती चीज है इसलिए अरे भाईया इतने सालों से आपके हाँ काम कर रहे हैं कभी कोई गड़वड किया क्या अवी, इसे लीजी आपके किम्ती सामान सर, सर है ना खास चीज, आपने शायद ऐसी चीज पहले कभी न देखियो सर, बताएए ना, कितनी साल पुरानी हो सकती है ये चीज? इसे फिए पहले, पहले हैं? जी, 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 आपलते हैं, इसे थिके साफ़ेखिता है,तों नुटती है, सिब निकाली गई है मेरे एक जानकार है इस खास इंटीक के लिए मुझे उनकी लेना बहुत ज़रूरी है थोड़ा टाइम लग सकते कोई बात नहीं सर खास चीज के लिए खास अपमी की सिला तो लेनी पड़ेगी इसको लाड़ी के ओपर लगे वे जिस खूनके जो दाख हैं जो मैंने देखे मेरे तो कान ही खड़े होगा और उसी वक्त मैंने सालोंके को कॉल के कॉल कैसे नहीं करते भाई पुराना दोस्तों तुमारा जहां कहीं भी खून देखते हो तो लास देखते हो मुझे भून करते हो याद करते हो मुझे परसे यह आपने बहुत ही समझदारी वाला काम किया मनों विराज जी पर आजकल लोग इतने चौकने होते नहीं अबजी पर यहां जो धार है यहां पर थोड़ा सा ताजा खून लगावा है लगता है इस कुलाडी से हाली में किसी के चोट लगी है और ये ये कुछ खास है ये देखा कुलाडी पर ये जो लगावा है ये खास है इसे चेक करते हैं वस, ये जो लगावा है खूलाडी पर ये वाकई इसी का खून है अबजीत इस कुलाडी पर इतना खून लगा हुआ है ये सिर्फ किसी के उम्ली कटने से नहीं हो सकता जरूर किसी का खून हुआ है ये पती-पत्नी सुशील और स्शोभा इनसे मिलना होगा पता करना होगा कि ये कुलाडी उनके टेबल में पहुंची कैसे सर मुझे लगता है ये पती-पत्नी दोनों कान ही बना रहे है सर लकडी की टेबल में कुलाडी कैसे आ सकती है वो सकता है निखिल ये इस बात का गवा है कि ये कुलाडी किसी पेड में थी अपका कहने का मतलब कुलाडी पेड के अंदर थी? हाँ वीजीत, सुनने में शायद हजीब सा लगे लेकिन ऐसा संभव है ऐसा हुआ है मैं बताता हूँ कैसे हुआ ये पेड अभी चोटा पेड है और इस पेड में यहां पर एक खोकला है किसी ने ये कुलाडी इस पेड के खोकले इसे में चिपा दे दिने दिने ये पेड बड़ा होने लगा और इस पेड के जितने वित्रविपदार है सेट, वो इस खुलाडी के खून पर एक तम परत बना करके जम गए और धीरे धीरे जैसे जैसे यह पेड़ बड़ा होता गया, यह खुलाडी पूरी तरह से इस पेड़ में समा गई और यह सब होने में कितना टाम लगा होगा डॉक्सर? करीब साथ से आठ साल मतलब आठ साल पहले से यह खुलाडी पीड में? नहीं, आठ साल से पहले, आठ से बारा साल पहले इस इस खुलाडी पर जो खून लगा हुआ है, उसका डियन आ टेस्ट करने से सारी कहानी साफ हो जाएगी सर इतने साल पहले कियोए गुना का पता कैसे चलेगा? अब यह तो यह लोग ही बताएंगे सर वो टेबल हमें एक एंटीक डिलर से दो लाख रुपे में करी दी सर आज सुभा ही हमें पता चला कि उस टेबल के अंदर वो कुलाडी है जिस पे खून लगा हुआ हुआ सर आमें नहीं पता कि वो खून कहां से आया सर टेबल के अंदर कुलाडी सर कहानी बड़ी अच्छी है कहानी नहीं सच्चाई है सर इससर कल रहा थ हमारे गार में एक लड़की खुसाई थी वो वहीं टेबल के नीचे छुपी थी उससे पहले कि हम पुलिसनी फोन लगाते है वह वहां से भग गई और सर जब वो लड़की टेबल के नीचे छुपी हुई थी तो उससे चोट लगई और उसके खून निकलाया तो हमें पता चला कि उस टेबल के नीचे कोई धारदार चीज है और वो धारदार चीज वो अच्छा लिया ठीक है एक काम करिया आप लो जो लड़की आपके गर में गुसी थी उसका ज़रा इसकेच बनो दी दिया जी सुर्ण और ये टेबल आपने खरीदा कहां से रहा है जी वो ओल क्लासिक एंटिक स्टोर ओल क्लासिक एंटिक स्टोर कहां थी तुम्हें रात पर? मैंने तुम्हें कहां-कहां नहीं डूड़ा? यह चोट कहां लगी तुम्हें? क्या हुआ? कुलहाड़ी सी आईडी के हाथ लगए. सी आईडी को पता चल गया? तुम्हें मेरी कसम है. मायरा, इन सबसे दूर रहो. नहीं, नहीं रह सकती मैं दूर. आप दूर रहे हैं. आप यह मज अताहिए कि आपको मेरी पर्वा है. पंद कीजिए यह नाटक. मायरा, तुम इसे नाटक क्या रही हो? मैंने तुम्हारे लिए क्या क्या रही है? कुछ नहीं किया है आपने मेरे लिए. सिवा है दर देने के. सिव दर दिया है आपने. आप जैसा आपना हो तो, दुश्मन की क्या जरूरत? आइरा, तुम जो चाहो, मुझे सजा देदो. लेकिन प्लीस मुझे माफ करते. तुम्हारी सिवा मेरा इस दुन्या में कोई नहीं है. तडपी आप? आपकी बिले से मैं तडपी हूँ ना? यह आँखों में आसु देखकर ना? अच्छा लग रहा है मुझे. ज्यान से देखिये से. यह अंटीक टेबल दस दिन पहले आपने किसी मिसस सुशील को बेची थी. अरे हाँ साथ? 200 साल पुराना राजाओं महराजाओं की जमाने का टेबल है यह. देखते ही पसंद आ गया उनको. कुछ खास बात तो है. खास ही जाये तो कुछ जून-कुछ खास बात तो होगी ही ना? उस टेबल दर एक खुलाडी थी जिस पे खून लगावा रहा है. खून? टेबल दर खुलाडी कैसे आ सकती है? अरे नहीं साब, आईसा नहीं हो सकता है. यह है वो कुलाडी, खून हुआ है इससे. मुझ साब, आईसे फणिचर तो उंचे घराने या प्रावेट कालेक्टर से ही आते हैं. अब इसमें किसी ने कुलाडी रख दिया है, तो हमें कैसे बता होगा? यह बात दिया. आपने यह टेबल इससे खरीगी थे? एक मिनट्स आप, बात आपता होगा है? तो यह है तुमारे एंटिक फणिचर का नकली कारोबार, हां? नकली इन्वोज बना रहे हो, हां? बेर फणिचर बनाता है, और फिर उसे केमिकल से एंटिक लुप देता है, हां? मुझे माप कर दीजे साब, गलती हो गई. आइंदा इसी गलती नहीं करूँगा. टिंबर मिल से आता है. बेड़ी, कस्टमर से थोका दड़ी के मामले में इन सबको अंदर करो, चलो. चलो, चलो, चलो. चलो, चलो, चलो. छेफरसन टिंबर मार्ट. उदे यह ओर्डर कमाले, इसे टाइम पर बुचा देना, सब्चा देना? आप फी करमित किजे, सर. ट्रक मंगालिया है. आज के इतना भी ओर्डर है, आज डेलीवर करवा दूँगा. ठीक है, सर? ठीक है. ठीक है. अलो? आज़, आज़, आज़. आज़, आज़, आज़. आज़, आज़. आज़. एक कुलाडी, भी मिली इससे शयद गुना हुआ परिमीर मिल. यहा, लेकिन सर आपके दुकान में लकडी सप्लाई का काम कवंडेगते है? सर, उधे यहांकर सुपरवाइजर है, वो सप्लाइगा काम बितता है. काम मिलेगा यह उधे? सर, वो वह वहाँ पे, आयम आप लोगो मिलवाता है. आई, सर. फटबबट निखालो. आई, आई, सर. बंदो. सर, यह उधे. सर, उधे, जब आप लोग यहां पे सीसम की लखड़ी बेशते ही नहीं है, तो ओल्ड क्लासिक आंटिक शॉप में, सीसम की लखड़ी कैसे पॉचे है, वो भी यहां से? मुझे मालव नहीं सर, कुछ गल्ती ही होगी. गल्ती हुई है, बहुत बड़ी गल्ती है. ज़ती यह है, कि आपने मालिक को बताया बिना, बहान से शीसम की लखड़ी मंगवाई, और उसे सप्लाइभी किया. उदे बिना परमिट के तुम्हें लखड़ी मंगाई, और उसे सप्लाइभी गर दी? तुम जानते नहीं हो क्या, कि पिना पर्मिशन के लकड़ी काटना गुना है, और इसके लिए तुम्हें चेल हो सकती है, समझे? मुझे मापकर दिये, सर्फ. तुम्हें मापी नहीं मिलेगी, तुम्हें स्कूल में पड़ा नहीं है, पेड़ बच्चों की तरह होते हैं, और बच्चों की तरह उन्हें प्यार करना चेहिए. जंगल से सिर्फ वही लखड़िया काटी जाती है, जो खराब होती है, और वो भी फॉरेस्ट ओफिसर के परमीट के बाग! वो लखड़ी कहां से मंगवाई के? महागेरी जंगल से मंगवाई के सिर्थ. महागेरी जंगल है. सब यह कुछ पेड़ है, जन्हें जंगल विभाग ने काटने का परमीट दिया है, एक पेड़ काटने के बदले, दस पेड़ उगाने पड़ते हैं, अरे, आपके फॉरेस्ट ओफिसर का है, और कि तरह दूर चलना पड़ेगा, सब थोड़ा और, आगे चल कर देखते हैं, अभी कुछ दियर पहले ही गए, आपके फॉरेस्ट ओफिसर का नाम क्या है, विक्रम जी, कई साल हो गए हैं, आपके काम करते हुए, अच्छा ये शीशम के बेड़ का है, किस तरफ है, शीशम का जंगल तो काफी अंदर है, पर आम आदमी को जाने के परमीशन नहीं है, सार, विक्रम जी, मिस्टर विक्रम, या, आप लोग, अम लोग CID से हैं, और आपके इलाके में वे केश के सिलसले में आपसे कुछ जानकारी लेने आए, मुझे खुशी होगी आपके मदद करके, है ये, विक्रम जी, आपके जंगल से चोरी हुए एक शीशम के पेड़ में कुलाडी मिली थी, जिससे किसी का खून हुआ है, तर फोरेस्ट गाट्स की लापरवाई के वज़े से को जिन पहले सिसम का पेड़ चोरी तो हुआ था, लिकिन पेड़ में एक कुलाडी वाली बात मेरे समझ में नहीं आई, वारन सिख जान से ये भी पता चला है कि ये कुलाडी, इसले दस बारा सालों से इसी पेड़ में थी, सर फंद्रा साल से में इस फ़र्स डिपार्टमेंट में काम कर रहा हूँ, लेकिन ऐसी बात तो मैं पहली बार सुन रहा हूँ, ये बात होता है कि जो खून हुआ है, वो उससे पहले हुआ होगा, कुछ बता सकते हैं? सर, मैं अपनी पहली पॉस्टिंग से इसी जंगल में हूँ, लेकर ऐसा कभी सुना नहीं, सर? विकरम जी, ये बुलाडी हमें इसी जंगल के एक पेड़ से मिली है, इसका मतलब तो साफ कि जिसका खून हुआ है या फिर जिसने कून किया हूँ, वो दोनों लोग इसी इलाके में कही आज पास रहते होंगे, सर, इस जंगल के आज पास दो-तिन गाओं है, उस फामाउस है, अगर ऐसा कोई हाथसा हुआ होता, तो मुझे जरूर पता होता है, ठीक है, फदा करते हैं यहां के पास में और गाओवालोस है, दस बारह साल पहले यहां से कोई गाया गुआ था क्या, क्या प्रोगेस है, कहां तक पहुँचा यह केस? सर, उस लड़की का स्केच बनवा लिया जो शो बार्श शुषिल के गर में कुछी थी, पुर्वी, स्केच कोई पुराना क्रिमिनल रिकॉर्डर है इसका? नई सर्फ उस एरिया में किसी न इसे पहले देखा? नई सर्फ इसके सारे पुली स्टेशन न बिजवा दो, शायद कुछ पता चल जाए है सर्फ वह माहगेरी के जंगल से क्या पता चला? सर्फ यह वह जंगल उसके आसपास का नक्षा इस जंगल के अंदर एक गाउ है जील के पास दो और गाउ है जो जंगल से भाहर है पूरप की तरफ और कुछ फाम हाउजे से पच्छिम की ओर पिछले दस बारा सालों में ऐसा कोई केस जो सॉल्मना हुआ हो जिसमें कुलाडी का इस्तमाल किया गया हो नाई सर्फ कोई मिसिंग रिपोर्ट तो नहीं है मगर गाउ में एक फार्म हाउस है जो पिछले दस बारा साल से बंद पड़ा है दस बारा साल से बंद पड़ा है आसपास वाले लोगों का कहना है कि उस फार्म हाउस का मालिक अचानक एक दिन कहीं चला गया और फिर कहीं किसी को दिखाए नहीं. जाना मैं मालिक का? सर, प्रेम कुमार, पुराना समान करीदता बेचता था. एंटीक टीलर? इस प्रेम कुमार के फार्माउस के चानदबीन करने पड़ेगी. सर, यह जगा बारा साल से बंग पड़िये, सर. पंकाईज, हम लोग इसलिए तो यहां पे आये हैं, ताकि पता लगा सके के बारा साल से एक क्यों बंध है और इसका मालिक का है. सर, सुन्सान जगाओं पे आत्मा होती है, सर. हाँ, मैंने सुना है, यहां आसपास चम्शान घाड़ भी है. क्या? पंकाईज, कब तक तो लोग यह आत्मा की चक्र में फसे रहोगे हैं? आत्मा प्रा कुछ नहीं होती है. चलो, घून्दू अंदर, देखो कुछ मिलता है क्या. आत्मा प्रा कुछ मिलता है. क्या के व Competition मिला सेन recruiting है. सुन है, आत्मा कुछ मिल सकते हैश маленьелов मिल समय मिल ते СамЛवया diri झालो मिल तक सेन्मा का प्रा दे थेषाद सता का. क्या का, क्या है… यह डेगे सर, यह रहा प्रेम. इसकी बीवी बच्चे को चंद देते ही मरग थी. बच्ची का नाम सोना है सर। स्वे इतनी चोटी सी बच्ची को छोड़ कर कोई कैसे जा सकता है? वो सकता है बच्चे को अपने साथ ले किया या पिर अपने किसी सग्यावाले के पास छोड़ के गायव हो गया हूँ? यह आवाज कैसी? सर, मैंने कहा था, यहाँ पर कुछ है, अंदर में जाएए, प्लीज एई से भाज चलिएए अच्छ, जा सेहाँ, सर, मर्माइएगे, सर, इनक्ति में थे? मुझेवी, थोड़ा-थोड़ा शक्षोने लोग है सर, बस्तर पर सिल्वटे पड़ी है जगह अभी भी गरम है, इसका मतलब कोई था यहाँ पर सर, आत्माय गरम जगे पहरेती है आपड़ी, मगर आत्माय शराब नहीं पीती कोई तो है यहाँ, ठूड़ो सर अंकच, आत्माय ने हमें घर में बंद कर दिया सर, हम यहाँ से निकलना हुगा कैसे भी? तो सुखेर इस्पेक्टर बन चुके है हम दो तो सब इस्पेक्टर में ही मर जाएंगे सर, मैं वहाँ से मी जाँगा, अगैर आपको जनन तो आप जो ठीके, मैं जाता हुगा आत्माय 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 अगाय आत्माय आत्माय डूचर सब लोग हाँ अर यहां घर में क्या कर दो साभ अमने कुछ गलत नहीं किया आप्टी यह जगा बंद पड़ी थी इसल्ली हम लोग एक साल से यह रहने लगे कितने लोग रह दो इस गर में हाँ तिन लोग साब और उमारे तीसरे साथी ने दर्वाजा बंगिया था भार से? पता नहीं सर, वो आपसे पहले चले गे इठे सर किसी के भी घर में पिछले एक साल चे तुम लोग रहे रहे हों यहां पर तुम लोग यह पाप कर आजा है क्या? साचिन, इन दोनों को खमरे के अन्ना बंग करदो, यह भागने ना पाए और उस कीसा काया उसे बीठूटो, चला, चला चला साथ आपर वे क्लावतो साथ सरीय देखिए शीक वैसी कुलाडी लगता है यहाँ पे भी आईसी कुलाडी थी और शायद भी कुलाडी हमें फानीचर के अंदर से मिली हैं सर यह दोनों कुलाडिया फ्रेम को मार के हैं मतलब वो किसी को मार कर छुप किया? कुछ कहा नहीं सकते पुर्वे कि किसने किसको मारा है याँड़ी फ्रेडिसरों, आपके कपड़ों से बहुत भास आहिए पकच, नाक मुझे भी है, बदबु मुझे भी आहिए टीरे कपड़ों से आहिए बदबु तोँ आहिए, अगर बदबु के वज़ा यह गंध है जो तुम्हारे कपड़ों के लगावा है ज्याव, दोग्याव. शी! गद्दा कहीड़ी? हाथागी करूँ, हाथागी करूँ, पेल्या हाथ दोत्थे. आपे, हाथ डूराए या पूदोराए मेरा? ज्याव, पेलो मेरा हाथ दो लाए लाए प्लीज, अच्छा. तेरे हाथ दो लाएजा तामागी? पेडिसर, पेडिसर डूराए फिल्याए? पेडिसर, पेडिसर के इंदर देगो! अवेशा में चेफल होँ, है? जोन्यार, पकाट्थ! जी सारून के साफ जी तारिका जी आपके बॉस का है किसी और शे शर्ट लगाने चले गए क्या बाहर गया बाग गया बाग गया मुझे मालूम था मेरे आने की बात सुनके यहां कहा रहेंगे निकल लेंगे कही न कही अब जी बाहर गया बस अभी आते ही होंगे हाँ आपको यह छोड़के काम करने के लिए बौत नहीं साफ ही है यह मैं इस कंकाल का फेशिल रिकंस्ट्रक्शन कर रही है ताकि हमें पता चले कि यह प्रेम है यह कोई और मैं जानता हूं आप पता लगाई लेगी वो तो है अचा यह बताई है यह आपको बता चला कि नहीं कि यह मौत की बज़े क्या है बाई साब को छोड़ो डिटेल वाला साफ्वेर इधर है आप आप हैं जी हां हम हैं मैं तो आप से पूछने वाला था आप नही हाए यह है धो इसी की गडर्दन की अप्नी कुझझ जथले हम आप से देखो कि निशान निशान हमँ साफ बताता है किसाण। इस आदमी पर किसी थार वाले हतियार से वार किया है ऐसी निशान तो कुलाडी से भीवन सकता है तो कि प्र क्या उमर क्या होगे इसकी इसकी उम बन गया, जहरा? यह तो प्रेम है? इसका मदव किसी ने प्रेम को मार गये, उसके लाज को कोई मच्छ पा दिया. प्रेम का दो पता चल गया है, लेकिन उसकी बेटी सोना कहा है? प्रेम के दोस्तों और रिष्टेदारों को फोन करो. उनसे पूछो कि किसी को सोना के बारे में कुछ पता है कर? हाँ, सोना नाम था उसका, एंटीक डीलर प्रेम कुमा की बेटी. जी, क्या? कुछ पता नहीं आपको. तिया, वस बच्ची गरिष्टेदार है, और आप करना वह कुछ मौलूम है नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है? तिया, आप जो कुछ बजान दें सइसे बताए, प्लीज. आपको भी कुछ नहीं पता? देखें, हमारे लिए उसके बारे में कुछ भी जाना बहुत जरूरी है. प्लीज समझ नहीं की कोशिश कीचे. नहीं, जुरा तो नहीं पाएंग. लेकिन इतनी रात को किसी अजनभी के गर में गुसने का मतलब क्या हो सकता है? इरादा तो चोरी कई होगा ना? अम पता कर रहे हैं, आप दी रूंडिया उसे. या. आप अरवे, इतना टाइम? सर, बस कुछ देरो. दुर्शन, कुछ पता चला? सर, अमने बेटी के बारे में असके सभी दोस्तों और जान पर जान वालों से बात किया लेकिन अगुछ कुछ बता ही नहीं पा रहा है. सर, उसके रिशारत बात करें जिसे उस मासूं की परवाई नहीं थे अरको. यही हो रहा है. अपने सिवाये दूसरों की पड़ी ही नहीं किसी को. सर, सर, प्रेम के फार्म हाउस के आसपास रहने वाले लोगों को भी सोना के बारे में कुछ नहीं पता. अचा? कहा में होगी यह रचारी लड़की? सर, जब प्रेम का खुन हुआ तब सोना आट साल की थी. अगर आप वो जिंदा है तो वीस साल की होगी? वीस साल की उमर में सोना कैसी दिखती होगी? इसका पदा तो हमारे एक्सपर्ट लगाई रहे ना? सर, बन गया, अब आप देख सकते हैं. सर, यह तो… सोना! सोबा और सुशील के घर में सोना ही कुछी थी? यह क्या चक्कर है? कहीं ऐसा तो नहीं कि उस कुलाडी के तलाश में उनके घर में गई हो वो. लेकिन सिर, उसे कैसे पता चारोगा उस घर में कुलाडी? इसका जवाब तो अब सोना ही देगी. उसकी यह फोटो सारे एकबार और न्यूस चानल में भेज़ दो. अगर इस शेयर में है, कोई ना कोई तो पैचानी लेगा. सोना नहीं सर, इस लड़की का नाम मायरा है. जब 2003 में यह दस साल की थी, तब हमारे बोर्डिंग स्कुल में एड्मिशन के लिए आई थी. और यहीं से ट्वेल पास भी किया. मैड़म, आपसे कुछ बूल हो रही है. इस लड़की का नाम सोना है, मायरा नहीं है. नहीं सर, जो बच्ची हमारे स्कूल में दस साल तक पढ़ाई की है. उसे पहचानने में हम कैसे भूल कर सकते हैं? सर लगता है, सोना का नाम बदलकर उसकी असली पहचान चुपाने की कोशिश की गई है. मायरा को यहां लेकर कौन आया था? मतलब उसकी फीज कौन दे रहा था? क्योंकि उसके पिताजी तो थे नहीं उस वक्त. उसकी पिताजी है? वही तो मायरा को यहां अडमिशन के लिए लेकर आय थे. और जब वो पास आउट हुई, तो ले जाने भी आय थे. मैडम, हमारे पास सबूत है. दो हजार दो में मायरा के पिता जी प्रेम का खून वा था. सर, मायरा के पिता मिश्टा प्रेम नहीं, मिश्टा रगुनाथ जी है. क्या? रगुना? यह कैसे हो सकता मैडम? किसी भी बच्ची के एडमिशन से पहले, उसके सारे डॉकुमेंट्स हम अच्छी तरह चेक करते हैं. और मिश्टा रगुनाथ जी के पास सारे डॉकुमेंट्स थे. माले, तोनों की शकली एक जैसी, सिर्फ नाम बदल गया. सोना से माहरा हो गई और उसके पिता प्रेम से रगुनाथ बन गया. कुछ औरी चक्कर है. इस बच्ची के नए पिता जी रगुनाथ से मिनना पड़ेगा. उलगते हैं हता भी जी? रगुनाथ जी? साथ! साथ जल्दी आये! रगुनाथ? साथ के शाथी में दो को लिए रागी? सर शरीर पर हात पागी कोई निशान नहीं लिख रहे? अने मुर्जम को पता चल गया था कि हम लोग यह आने वाल हैं. इससलिए रगुनाथ को मार दिया. सर शायद मायरा नहीं चाहती हो कि उसका रास खुले इसलिए उसने मार दिया रगुनाथ को. नहीं पंगाशे, मायरा नहीं नहीं. यह उसी आद्वी ने मारा जिसने दस साल पहले प्रेम का खून किया था. और अब वो सारे सबूत मिटा रहा है. एक काम करो, रगुनाथ के मुबाईल से मायरा का नमबर निका लो. सर, सारा घर चेक कर लिया, मायरा का बेडरूम भी देख लिया, घर में कोई मिल. सर, सर इन सब के पीछे कौन हो सकता है? सर, मायरा के फोन की घंटी बजरी है, लेकिन मायरा पोन ने उठा रही है. लेकिन मायरा पोन ने उठा रही है. मेकल, मोबाईल फोन का लोकिशन ट्रेस करो. लेकिन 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 लेकि झाल, झाल, पोली कर, प्रेम का हूं क्युट यह पाल, हा? मैं जंडल में यहार कानुनी तरीके सब एड़ कटवाथा था हाहा और सिकार करवाथा था जिससे मुझे अच्छी हमता नहीं हो रही थी लेकिन इस प्रेम को सब पता जल गया था मेरे बारे में और प्रेम ने जब तुम्हारे खिलाफ कंप्लें करने की दमकी थी तो तुम्ह प्रेम को भी मार था है मैं मैं इसका फॉर्म हमस पर गया था पैसे देकर उसका मुझ बन करना चाहा लेकिन फोन करके वो पुलीस बलाने के कोशिच कर रहा था कुछ सा गया मुझे है कि वार से उसकी कुलाडी निकल कर उसे मैंने मार दिया और फिर तुम्हे अपने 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 लगा था कि वो पुलाडी और इस बच्ची सोना को भी टिकाने लगा दे लगा दे लेकिन मुझे क्या पता था कि वो प्लाडी पेड़े में जुबा देगा और इस लड़की पपालने लगेगा अज़ इंसान यह तो थी रगुनाद पे तुम्हे तो इस जरूर मिलेगी जाएद फासी होगी तेकर पंकर पेजाओ सर्ण गलती होगे तुम्हारे पिताजी का खून हुआ यह तुम्हारे पता कैसे चला है मैंने अपने पिताजी का खून अपनी आखों के सामने होते देखा वह सद्मा में बडाश्ट ने कर पए मैं बेहोश होके गिर गई मेरी सिर पर चोट लगी और मेरी याद आश्ख हो गई तपर तुम्हारे पिताजी के बाद में तुम्हारे पदा कैसे चलाओ कुछ साल बाद सर मुझे अजीब अजीब से सपने आने लगे और सपनों में न एक ही चेहरा दिखने लगा फिर क्या हुआ तो ये बात मैंने रगोनाज जी को बताए जिनने मैं अपना पिता मानती थी लेकिन उनों ने मुझे कुछ नहीं बताया वो वो घबरा से गए थे तो मुझे लगा कि वो मुझे कुछ छिपा रहा है तो मैंने अपने तरीके से छानबीन करना शुरू किया तब मुझे पता चला कि जो चेहरा मेरे आखों के सामने आता था सर वो ही मेरे असली पिता है जिनका पड़ी पेर है वे से खुट फिर क्या हुए फिर मैं फाम हास गई मेरे अपने घर वहां वो कुलहारी तेक कर मुझे सब कुछ याद आगया लेकिन सर वो खुणी का चेहरा मुझे याद नहीं आया इसलिए तुमने रगुनाद जी से जा कर पूचा मैंने रगुनाद जी को फिर से पूचा लेकिन उन्हें मुझे कुछ नहीं बताया बस वो जगा ले गए जहां कुलहारी फेक ती गए थी रगुनाद जी ने तो सारा इल्जाम अपने उपर ले लिया था लेकिन मुझे यकीम था कि रगुनाद जी ऐसे कर ही नहीं सकते तो फिर मैंने फिर से पता करने की कोशिश की और तुम कुलहारी की तलाश में सुशीर और शोबा के घर पहुच कर तुम ने सी एडी की मदद क्यों नहीं थी क्योंकि मैं उस खूनी को अपने हातों से सजा देना चाहती थी जिस कुलहारी से उसने मेरे पिताजी का खून किया था उसी कुलहारी से उसका गला काट कर अपने पिताजी की मौत का बदला लेना चाहती थी नहीं बदले की आग इंसान को अंदा कर देता है एक इंतिकाम दूसरे इंतिकाम को चनम देता है यह तो अच्छावा कि तुमारे हाथों के गुना नहीं हुआ और रही बात इस विक्रम की इसने जो गुना किया है इसकी सजाव से कानून देगा थाक्यू साथ झाल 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 झाल